How to fix Android radio not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, यदि आपका जो यहाँ पर एंड्रॉयड डिवाइस है उसमें जो रेडियो है वो काम नहीं कर रहा है, तो कैसे आप इसको फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी चीज़ के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ठीक है, तो यदि आपको भी पता नहीं है कैसे इसको फिक्स करना है तो वीडियो को अंत तक यहाँ पर ज़रूर देख लीजिएगा। मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा कैसे रेडियो को यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, इसका जो प्रॉब्लम है यहाँ पर जो रेडियो आपके डिवाइस पर काम नहीं कर रहे उसको कैसे फिक्स कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, यहाँ पर प्रॉब्लम तब क्रिएट होते हैं जब आप यहाँ पर इन एप्लीकेशंस को अपडेट नहीं कर पाते, ठीक है, उससे आपको प्रॉब्लम आते हैं। तो वीडियो को अंत तक यहाँ पर देखें और जो लास्ट तक सॉल्यूशन होने वाला है वो पूरा इम्पोर्टेंट सॉल्यूशन है। यदि आप रेडियो यूज़ करते हैं तो आप वीडियो को अंत तक यहाँ पर जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को भी हम बिना देर के हुए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले जाके आप भी चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले तो हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले तो जाना है अपने सेटिंग पर। ठीक है, सेटिंग पर जाना है और मैं आपको अपडेट करने का तरीका बता देता हूँ। सबसे पहले आपको अपडेट करना है आपका ऐप। उसके लिए आपको सिस्टम ऐप अपडेटर पर जाना होगा। किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस पर ये अवेलेबल रहते हैं आजकल के लेटेस्ट डिवाइस पर। तो यहाँ आपको सर्च करना है। ठीक है, मैंने ऑलरेडी अपडेट कर दिया है, लेकिन आपको यहाँ पर सिंपली जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपडेट करना है आपका एफएम रेडियो। तो यहाँ पर दोस्तों चलिए एक बार सर्च करके देखते हैं अदर ऐप पर। गेट ऐप्स यहाँ पर ओपन हो रहा है, तो यहाँ पर एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ये ऑप्शंस नहीं है। ठीक है, तो मैं इसको बैक कर दे रहा हूँ और अपडेट हिस्ट्री पर जाके देखते हैं। तो पैकेज इंस्टॉलर यहाँ पर आ गया, स्क्रीन रिकॉर्डर, फेस मोजी कीबोर्ड। तो यहाँ पर दोस्तों लगता है मेरे जो मोबाइल है उसमें एफएम रेडियो का अभी तक अपडेट नहीं आया है। ठीक है, उसके वजह से यहाँ पर शो नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों चलिए कोई बात नहीं, यदि आपके पास सिस्टम अपडेटर पर सिस्टम ऐप अपडेटर पर अपडेट आ जाते हैं एफएम रेडियो का तो अपडेट कीजिए, नहीं है तो छोड़ दीजिए। आपको क्या करना है, नेक्स्ट में आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके ऐप्स पर जाना है। उसके बाद आपको जाना है मैनेज ऐप पर। मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या तो फिर ऐप मैनेजर करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको सिंपली सर्च करके नीचे जाना है और एफएम रेडियो यहाँ पर सर्च करना है। तो बस चलिए यहाँ पर हम सर्च करते हैं।
तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा एफएम रेडियो, तो यहाँ पर आ गया। और दोस्तों यहाँ पर हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले तो क्लियर डेटा पर क्लिक करना है, ठीक है, क्लियर डेटा। तो क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करने के बाद सारे डेटास को क्लियर कर देना है। यहाँ से क्लियर करने के बाद ऐप परमिशन पर जाके देखिए, ऐप परमिशन से यदि डिसअलाउ है तो ऐप परमिशंस को यहाँ पर अलाउ कर दीजिए। उसके बाद बैक करके आप जो है अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए और दोस्तों उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। लेकिन एफएम रेडियो यहाँ पर यूज़ करने के लिए आपको हमेशा चाहिए होगा आपका ईयरफोन। तो ईयरफोन दोस्तों प्लग कर दीजिए, उसके बाद दोस्तों ये आप यूज़ कर सकते हैं एफएम रेडियो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं परमिशन रिक्वायर्ड, तो अलाउ कीजिए यहाँ पर। तो अभी दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये शुरू हो जाएगा। तो चैनल आप यहाँ पर मिला लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ ऊपर थ्री डॉट्स में क्लिक करके आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर स्विच टू स्पीकर करके स्पीकर मोड पे भी आप सुन सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपका एयरपीस चाहिए यहाँ पर। और दोस्तों ये है तरीका कनेक्ट करने का। और दोस्तों मान लीजिए आपने सॉल्यूशन किया फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, तो सेटिंग पर जाके अपना जो सॉफ्टवेयर है उसको अपडेट करें। उसके लिए आपको अबाउट फ़ोन पर जाना है, वहीं पर आपको सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सॉफ्टवेयर वगैरह को अपडेट कीजिए, उसके बाद दोस्तों देखिए प्रॉब्लम भी सॉल्व होगा और आप एफएम रेडियो भी चला पाओगे। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतने ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको यहाँ पर पसंद आया होगा। Thanks for watching.